Hi guys, I am back with another video और इस वीडियो में हम देखेंगे swallowed star के न्यू एपिसोड को। तो पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बाकी कमेंट और शेयर कर देना। तो चलो देखते हैं इस पार्ट को। तो ये एपिसोड स्टार्ट होती है और हम देखते हैं काफी सारे लोग अनाउंसमेंट बोर्ड की ओर आगे बढ़ रहे थे। गासन वेदी भी काफी एक्साइटेड होकर अनाउंसमेंट बोर्ड की ओर जा रहा था, क्योंकि अब उस बोर्ड पे इस बैटल के रिगार्डिंग अनाउंसमेंट होने वाली थी, क्योंकि ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर में कुछ बंदे इस जीनियस वार बैटल एंट्रेंस में जीत कर रिकॉर्ड सेट किए हैं और सब इस रिकॉर्ड को देखने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है। और एट बिलियन वॉरियर में बस केवल मास्टर होंग, लुओ फैंग और नाबी ने ही ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर से इस वॉर को जीते हैं और ये सभी अपना रिकॉर्ड सेट कर चुके हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं लुओ फैंग के कैसल को। लुओ फैंग, मास्टर होंग और ली सेन इस बैटल के बाद अपने कैसल में आते हैं और इस रिकॉर्ड को सेट करने की खुशी में वो अपने फैमिली के साथ इस मोमेंट को एंजॉय करने लगते हैं, जहां सारे लोग लुओ फैंग के लिए काफी ज्यादा खुश थे। साथ ही मास्टर होंग और ली सेन भी ड्रिंक करके इस पल को एंजॉय कर रहे थे और इस मोमेंट में लुओ फैंग की पूरी फैमिली काफी ज्यादा खुश लग रहे हैं। और इस साइड बेचारा बाइकालो तो दाई बनकर रह गया है, क्योंकि वो हमेशा लुओ फैंग के बच्चों की केयर करता है। फिर अचानक ही मास्टर होंग का पूरा मूड चेंज हो जाता है और वो अकेले किसी और सोच में पड़ जाते हैं। ये देखकर मास्टर ली सेन उनसे पूछते हैं, फर्स्ट ब्रदर आखिर क्या बात है, तुम किस बारे में सोच रहे हो? मास्टर होंग बताते हैं कि हमारा ये यूनिवर्स काफी ज्यादा वास्ट और बॉन्डलेस है और यहाँ पे वॉरियर तो इन सारे स्टार जितना है, मतलब कि यूनिवर्स में काफी ज्यादा वॉरियर है और साथ ही तुम और लुओ फैंग दोनों लगातार इम्प्रूव कर रहे हो। लुओ फैंग तो मास्टर ह्यानबो के इनहेरिटेंस को एक्सेप्ट कर चुका है और उसे गाइड करने के लिए बताता है और तुम तो मास्टर काबू के इनहेरिटेंस को एक्सेप्ट कर चुके हो, तुम्हारे पास मास्टर वो गाइडेंस के लिए है, पर मुझे अभी तक कोई भी अच्छा मेंटर नहीं मिला है और ना ही मुझे कोई गाइड करने वाला है। बस मैं यही सोच रहा हूँ, मुझे नहीं मालूम कि मैं इस यूनिवर्स में कितना ऊपर तक जा सकता हूँ, क्योंकि तुम दोनों के पास तो गाइड करने के लिए है, बस मास्टर होंग के पास ही कोई भी मेंटर नहीं है। पर मास्टर ली सेन उसे सहारा देते हैं। सीन शिफ्ट होती है और हम देखते हैं एल्डर तियानचेन अपने मास्टर के साथ किसी पोर्टल की ओर जा रहे थे।
एल्डर तियानचेन के मास्टर का नाम लुओ है और इनका cultivation level world master pinnacle level पे है और वह मास्टर होंग, ली सेन और लुओ फेंग की प्रोफाइल को देख रहे थे। वो कहते हैं इन तीनों को देखने के बाद मेरी पुरानी यादें ताज़ा हो गई, जब वो ली मिंग और तोमोली नाम के बंदे के साथ थ्री एक्स माउंटेन एम्पायर को बनाए थे, पर अभी वो दोनों बंदे इस मास्टर से काफी आगे जा चुके हैं। वो दोनों तो रियल जीनियस बन चुके हैं, पर मास्टर लुओ अभी भी रियल मास्टर में अटके हैं। तो एल्डर तियानचेन बताता है कि मैं भी वर्ल्ड मास्टर लेवल पे हूँ और एल्डर तियानचेन इस यूनिवर्स में वर्ल्ड मास्टर लेवल के सबसे पीक पे है। वो बताता है कि वो तो ओरिजिनल लॉ ऑफ टाइम की स्टडी कर रहा था, इसलिए वो अपने कल्टीवेशन से डिस्ट्रैक्ट हो गया, वरना अब तक तो एल्डर तियानचेन भी रियल जीनियस बन जाते। मास्टर लुओ कहते हैं पर अब मेरा टाइम तो पास हो रहा है और वो वर्ल्ड मास्टर लिमिट में फंस चुके हैं, इसलिए उसे अपने सारे टेक्निक को किसी दूसरे वॉरियर तक पास करना होगा, ऐसे बंदे को जो कि सच में उसके डिसाइपल बनने के लायक हो, क्योंकि वो अपने पूरे लाइफ में यूनिवर्स लॉ को स्टडी करके इन सीक्रेट टेक्निक को बनाए हैं और वो अपने सारे सीक्रेट टेक्निक को अपने डिसाइपल को देना चाहते हैं ताकि उसकी पूरी जिंदगी की मेहनत बर्बाद ना हो। तो एल्डर तियानचेन बताता है कि ये तीनों मास्टर होंग, ली सेन और लुओ फैंग तीनों थ्री एक्स माउंटेन एम्पायर के डिसाइपल हैं, जिसे मिंग्यू ने हमें रिकमेंड किया था और साथ ही ये इनर वर्ल्ड में काफी अच्छे परफॉर्म किए थे। साथ ही इस जीनियस बैटल वॉर में भी ये तीनों अपना बेस्ट किए। इस बैटल में लुओ फैंग का रैंक 51 है, जिससे हमें मालूम चलता है कि ये ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर के अंदर काफी अच्छा जीनियस है। फिर आते हैं मास्टर लीसिन। हालांकि ये जीनियस बैटल वॉर को क्वालिफाई नहीं कर पाया, अगर इसकी फाइट रोंगजुन के साथ नहीं होती तो जरूर ये इस बैटल को क्वालिफाई कर लेता। फिर आते हैं मास्टर होंग और इस बैटल वॉर में मास्टर होंग का रैंक 999 है और ये तो बस स्टार लेवल पे है, पर फिर भी इसके पास डोमेन है और ये काफी अच्छे से अपने डोमेन को कंट्रोल कर सकता है। फिर त्यानचन पूछता है मास्टर शायद इन तीनों में से आपको कोई डिसाइपल के रूप में पसंद आया होगा जिसे आप अपने डिसाइपल बनाना चाहते हो। अब मास्टर लुओ होंग, ली सेन और लुओ फेंग को देखकर काफी ज्यादा सोच रहे थे कि वो इन तीनों में से किसे अपना डिसाइपल बनाए। सीन शिफ्ट होती है प्लेनेट मार्स पे, जहां हम देखते लुओ फैंग अपने डिवाइन वेपन को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। वो कहता है कि वह इस जीनियस बैटल वॉर के लिए खुद को क्वालिफाई कर लिया और अब कोई शक नहीं है कि उस जीनियस बैटल वॉर में सारे वॉरियर काफी ज्यादा पावरफुल होंगे, वहाँ कोई भी वीक नहीं होगा क्योंकि सारे वीक बंदे तो पहले ही मारे जा चुके हैं। इसलिए लुओ फेंग कहता है कि मुझे शुरुआत से ही अपने डिवाइन वेपन को यूज करना होगा, इस बार मुझे कोई भी वेपन को छुपाने की जरूरत नहीं है। फिर उसे गाउसन वेदी का कॉल आता है। वो काफी एक्साइटेड होकर लुओ फेंग को कांग्रेट कहता है और कहता है मुझे मालूम था कि तुम इस बैटल को जीतोगे। कहता है मुझे मालूम था तुम ही इस बैटल को जीतोगे, इसलिए मैंने तुम्हारे साइड से बेट किया था और मुझे इससे काफी ज्यादा प्रॉफिट हुआ। ये सुनकर लुओ फेंग भी खुश होता है। गाउसन वेदी कहता है इस बार मैं अपने फादर पे डिपेंड नहीं रहूंगा, मैं खुद से एक प्लेनेट को बाय करूंगा और जब भी तुम्हें टाइम मिले तो तुम ड्रैगन स्टार प्लेनेट जरूर आना, हम साथ में एंजॉय करेंगे, मुझे तुम्हें ट्रीट देना है। फिर लुओ फेंग को मास्टर होंग का कॉल आता है। मास्टर होंग कहते हैं थर्ड ब्रदर तुम फौरन ही वर्चुअल यूनिवर्स एंटर करो, एक जरूरी बात है। लुओ फेंग फौरन ही वर्चुअल यूनिवर्स में एंटर करता है जहाँ वो अपने सामने ब्रोलियन को देखता है। तो लुओ फेंग उसे पूछता है नान प्रिंसेस तुम यहाँ क्यों आई? ब्रोलियन कहती है ये तो बस वर्चुअल यूनिवर्स है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। वो बताती है आर्क ऑनर के साथ डिस्कस करने आई है। फिर वो दोनों साथ में बैठकर डिस्कस करते हैं। वो बताती है कि एम्परर चाहते हैं कि आने वाले एरेना सिलेक्शन में जो भी बेस्ट परफॉर्म करेगा उसे एम्परर की तरफ से रिवॉर्ड दिया जाएगा, पर इस अरेना में वही लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो कि जीनियस वॉर के लिए क्वालिफाई किया हो, जैसे कि लुओ फैंग और हॉ और मेरे रॉयल मार्शल टीम के बंदे जो कि जीनियस वॉर के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। जिस जिस पर लुओ फेंग कहता है तो फिर ये रिवॉर्ड तो हमारे पास ही आने वाला है, पर तुम्हारे एम्परर ये न्यूज इतनी आसानी से अपने ओपोनेंट के साथ शेयर क्यों करने दे रहे हैं? ब्रोलियन कहती है कि हमारे एम्परर टैलेंट की काफी ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, इसलिए वो तो रिवॉर्ड में पूरे मिल्की वे गैलेक्सी को देना चाहते हैं, पर उससे पहले तुम सबको इस अरेना में जीतना होगा। पूरे मिल्की वे गैलेक्सी का नाम सुनकर लुओ फैंग, मास्टर होंग और ली सेन तीनों काफी ज्यादा शॉक होते हैं। लुओ फैंग उसके प्लान को समझ जाता है। वह आता एक्सप्लेन करती है कि ये मिल्की वे गैलेक्सी काफी ज्यादा बड़ा है और ये बस स्टार लेवल के लिए काफी बड़ा रिवॉर्ड है, पर कोई इतना ज्यादा एक्सपेंसिव अवार्ड इतने आसानी से स्टार लेवल वाले बंदे को क्यों देगा। लुओ फेंग भी सोचता है इसके पीछे जरूर इन सभी का कुछ तो मोटिव है। मास्टर होंग कहते हैं कि अर्थ भी तो मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर आती है, तो क्या अर्थ भी इस रिवॉर्ड के अंदर इंक्लूड है? जिस पर ब्रोलिन कहती है कि मिल्की वे गैलेक्सी में टू लाख टेन थाउजेंड से भी ज्यादा लिविंग प्लैनेट्स आते हैं, उसमें से एक अर्थ भी है। ये उसकी कोई स्पेशल वैल्यू नहीं है, ये भी मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर आती है, तो इस पूरे रिवॉर्ड के अंदर अर्थ भी आता है। इतना सुनकर मास्टर होंग, ली सेन और लुओ फैंग तीनों उसके प्लान को समझ जाते हैं। लुओ फेंग तो काफी गुस्सा कर रहा था। अब मास्टर ली सेन लुओ फेंग से कहता है कि इस यूनिवर्स में एट थाउजेंड से भी प्लस गैलेक्सीज हैं जो कि ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर के अंदर आती है, पर ये लोग रिवॉर्ड के लिए मिल्की वे गैलेक्सी को ही चूज क्यों किए? तो मास्टर लेसिन काफी गुस्से में Brolin से पूछता है कि इस यूनिवर्स में तो 8000 से भी प्लस गैलेक्सीज है, पर तुमने जानबूझकर रिवॉर्ड के तौर पे मिल्की वे गैलेक्सी को चूज क्यों किया? जिस पर नाइन प्रिंसेस कहती है कि इस रिवॉर्ड को एम्परर और उसके फैमिली के द्वारा किया गया है और इसमें उसके ग्रैंडफादर के भी हाथ है। बवाता बताती है ये लोग जानबूझकर रिवॉर्ड पूरे मिल्की वे गैलेक्सी को रखे ताकि वो किसी तरह से लुओ फैंग और होंग को हरा कर पूरे मिल्की वे गैलेक्सी पे कब्जा कर ले और फिर लुओ फैंग अर्थ का ऑनर भी नहीं रहेगा। उनका मेन मकसद है अर्थ पे कंट्रोल करना। मिस्टर वो कहते हैं हाँ, इसीलिए वो लोग मिल्की वे गैलेक्सी को रिवॉर्ड के तौर पे ऑफर कर रहे हैं। तो लुओ फैंग गुस्से से कहता है नाइन प्रिंसेस यहाँ आने के लिए शुक्रिया, पर फिलहाल हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, हम सभी का फोकस जीनियस बैटल पे है। और बात रही इस अरेना और मिल्की वे गैलेक्सी के रिवॉर्ड की, तो हम इसे जीनियस वॉर के बाद देखेंगे, हम इस बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। तो नाइन प्रिंसेस कहती है ध्यान रखना कि पूरे मिल्की वे गैलेक्सी को ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर के एम्परर ही ओन करते हैं और तुम लोग ऐसा डिले करके पूरे ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर का एनिमी बनना चाहते हो। तो लुओ फेंग कहता है अगर मैं एम्परर के बात को मानता हूँ तब भी हम इस बैटल को जीतेंगे और फिर ये पूरा मिल्की वे गैलेक्सी हमारा होगा और तुम हमें बिल्कुल भी डिफीट नहीं कर सकती। ये सब सुनकर नाइन प्रिंसेस को काफी ज्यादा गुस्सा आता है। फिर लुओ फेंग कहता है मैं इस बारे में बाद में बात करूंगा, मुझे रॉयल फैमिली के एक और बंदे को डिफीट करने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा
क्योंकि वो पहले भी रॉयल फैमिली के बंदे को किल कर चुका है। ये सुनकर Brolin को काफी जोर की मिर्ची लगती है। वो कहती है इसका फैसला तो जीनियस बैटल में ही होगा और वो काफी गुस्से में मटक मटक के वहां से जाने लगती है। तो लुओ फेंग कहता है आराम से जाओ, कहीं तुम दरवाजे से टकरा ना जाओ। तो जाते हुए Brolin काफी गुस्से में कहती है लुओ फेंग याद रखना तुम अर्थ लीडर के रूप में ये तुम्हारा आखिरी मोमेंट है, बहुत जल्द वो टाइम आने वाला है जब तुम अर्थ के सारे लोगों के सामने मिल्की वे गैलेक्सी का न्यू ऑनर होगा। इतना कहकर Brolin फौरन ही वहां से चली जाती है। आगे बबाता लुओ फेंग को सजेस्ट करती है कि उसे अर्थ को बचाने के लिए इस रिंग बैटल में पार्टिसिपेट करना होगा और किसी भी हाल में इस बैटल को जीत कर अर्थ को बचाना है, इसके अलावा उसके पास कोई भी चांस नहीं है। इधर हम देखते हैं Brolin के पास नोलेंसन आता है और कहता है पूरे ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर में केवल तीन बंदे ही इस जीनियस बैटल में पार्टिसिपेट ले रहे हैं, जबकि दो बंदे तो लुओ फेंग के साइड से हैं, लुओ फेंग खुद और मास्टर हाँ, जबकि रॉयल फैमिली से नाबिनी खुद। तो Brolin कहती है बस हमें किसी भी तरह से उन्हें एलिमिनेट करना होगा और अब तो बैटल का ग्रुप भी रिवील हो चुका है। होंग और नाबिनी सेम ग्रुप में है। मास्टर होंग तो उस बैटल में 72 वर्ल्ड एरिया में 999 रैंक लाया था, जबकि नाबिनी तो उससे बहुत ही आगे 223। तो तुम समझ सकते हो नाबिनी और मास्टर होंग में कितना ज्यादा डिफरेंस है और इस बार वो दोनों सेम ग्रुप में है, इसका मतलब वो दोनों आपस में बैटल करेंगी। इधर लुओ फैंग मास्टर होंग को बताता है कि नाबिनी तुम्हारे ग्रुप में है, मतलब कि नाबिनी तुमसे फाइट करेगा और ये बंदा रॉयल फैमिली से है। लुओ फेंग कहता है हमें बस मिल्की वे गैलेक्सी के लिए फाइट करना है, तो तुम थोड़ा केयरफुल रहना। फिर मास्टर होंग बैटल के लिए वहां से जाते हैं और अब मास्टर होंग के बैटल के लिए तान चेन, मास्टर लुओ, लुओ फेंग की पूरी फैमिली, लुओ फेंग, मास्टर ली सिन सारे लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। और इतना नहीं, इस बैटल को रियल टाइम वन बिलियन लोग लाइव देख रहे हैं। इधर हम देखते हैं इस राउंड बैटल के लिए जितने भी इस ग्रुप में बंदे थे वो सारे लोग यहाँ पे अपेयर होते हैं और अब कुछ पल में ही बैटल स्टार्ट होने वाली है। फिर वहाँ पर वो एल्डर आता है और बताता है कि ये 161 ग्रुप मैच है जो कि अब स्टार्ट होने वाला है और जो भी वॉरियर इस ग्रुप में थे वो सारे लोग अरेना में अपेयर होते हैं। नाबिनी, मास्टर होंग दोनों अरेना में आते हैं और भी काफी सारे पावरफुल बंदे उस अरेना में अपेयर हुए थे। इस अरेना में हंड्रेड से भी ज्यादा लोग अटेंड किए हैं, पर केवल दस बंदे इस सिलेक्शन को पास कर सकते हैं। मतलब कि इस मैच के बाद नेक्स्ट राउंड के लिए केवल दस बंदे को ही सिलेक्ट किया जाएगा और टाइम टू टाइम यह अरेना आपस में श्रिंक होगा। मतलब कि अब यह अरेना का साइज बहुत ही ज्यादा बड़ा है और जैसे बैटल स्टार्ट होगी, बैटल के दौरान ही पूरा अरेना सिकुड़ने लगेगा। इसलिए सभी को जल्दी इस बैटल को खत्म करना है। फिर अचानक ही ये बैटल स्टार्ट होता है। फिर हम देखते हैं सबसे पहले नाबिनी एक बंदे पे अटैक करने जाता है। वो बंदा अपने साथी से कहता है कि इस बैटल रूल के अकॉर्डिंग हम टीम अप भी कर सकते हैं और ये सारे बंदे क्यानवो इंपेरियल फैमिली से हैं जो कि आपस में काफी ज्यादा यूनाइट रहते हैं। अब उन दोनों फैमिली में बहुत ही खतरनाक बैटल होती है जहाँ पे वो बंदा बहुत ही फास्ट उन पे अटैक कर रहा था। इवन के फर्स्ट राउंड में कुछ बंदे एलिमिनेट हो जाते हैं एंड दूसरी ओर से वो बंदा मैजिक हैमर को भी यूज कर रहा था, पर रोंग जुन उस मैजिकल हैमर वाले बंदे को काफी बुरी तरह मारता है और कहता है लेकिन तुम्हारा ऑरा तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और इसी के साथ ये पार्ट यहीं पे खत्म होती है।